हेलो माय डियर फ्रेंड्स, तो आज हम c programming सीरीज़ की शुरुआत करने वाले हैं और एक एक करके हम c programming के सारे के सारे प्रोग्राम जो है कवर कर लेंगे। हम बिल्कुल बेसिक hello world से शुरुआत करेंगे और एंड तक टफ से टफ जो प्रोग्राम रहेंगे वो हम सभी के सभी करेंगे विद क्लैरिफिकेशन। तो आज का हमारा पहला प्रोग्राम रहने वाला है hello world का। तो चलिए समय को ख़राब ना करते हुए हम चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और Visual Studio Code को जो है ओपन कर लेते हैं। ये मैंने Visual Studio Code setup कर रखा है अपने सिस्टम पे। फ्रेंड्स, Visual Studio Code जो है ओपन हो गया है और मैंने Visual Studio Code में जो है C और C प्लस प्लस को सेटअप कर रखा है विद MGW compiler के साथ में। अगर आपने अभी तक नहीं किया है या फिर आप अपना सेटअप करना चाहते हैं C और C प्लस प्लस के साथ में, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उन वीडियोस का जो है लिंक डाल रखा है, तो आप वहां पे जाकर उनको देख सकते हैं और अपना सेटअप जो है सिस्टम पे कर सकते हैं। एक चीज़ और, अगर आप में से चैनल पर कोई नया है या फर्स्ट टाइम आया है तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, जिस जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो जो है मिल सके, और वीडियोस को लाइक करना ना भूलें। फ्रेंड्स, programming की दुनिया में जो डेवलपर रहते हैं और programming सीखते हैं, चाहे वो C हो, C plus plus, Python, H T M L या फिर हो जावा, सबकी शुरुआत जो रहती है वो रहती है hello world program से। तो hello world program जो है एक बेसिक प्रोग्राम है जो कंसोल पर आपको hello world प्रिंट कराता है। आपको प्रिंट मिलेगा hello world का लिखा हुआ सिस्टम पर। जैसे कि हमें पता है C एक जनरल पर्पज़ programming language है और इसका use embedded device, system programming और एप्लीकेशन बनाने में किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है पता होगी, थ्योरेटिकल आपको नॉलेज होगी। तो चलिए अब अपना जो है प्रोग्राम हम फटाफट बना लेते हैं। सबसे पहले जो है आपको इस तरीके की स्क्रीन जो है देखने को मिलेगी। तो ये देखिए यहाँ पे कोई फोल्डर हमने क्रिएट नहीं कर रखा है, इस पर ओपन फोल्डर का बोल रहा है। तो हम अपना ना एक फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं सबसे पहले, जिसमें क्या है हमारे सारे के सारे जितने भी प्रोग्राम्स हम बनाएंगे वो सारे के सारे रहेंगे। तो सी डाटा के नाम से मैंने डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बना लिया है और इसको जो है हम अपना यहाँ से ऐड कर देंगे ताकि हमारे जितने भी प्रोग्राम्स रहे वो सेफ रहे। ये देखिए मैंने ऐड कर दिया है। अब सी डाटा के अंदर जो है हम अपना फर्स्ट प्रोग्राम जो रहेगा उसको ऐड कर लेते हैं यहाँ पे न्यू फाइल पे क्लिक करके, और hello world जो है इसका नाम दे देते हैं हम यहाँ से। डॉट सी जो है इसका नाम, डॉट सी जो है हमने इसलिए डाला है क्योंकि जो C का एक्सटेंशन रहता है वो डॉट सी रहता है, और जस्ट हमने यहाँ पे एंटर कर देना है। तो इसने जो है रिकॉग्नाइज कर लिया है और इस वाले पार्ट में जो हम अपना प्रोग्राम लिखने वाले हैं। तो मैं फटाफट एक बार प्रोग्राम लिख के दिखा देता हूँ आप लोगों को।
तो आप देख सकते हैं कि प्रोग्राम को जो है मैंने लिख दिया है। थोड़ा सा जो मैं आप लोगों को बता भी देता हूँ क्या क्या चीज़ें हमने इसमें यूज़ की है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये जो मैंने लिखा है यहाँ पे एक सी प्रोग्राम का स्ट्रक्चर रहता है ऐसे। अगर हम इस वाले पार्ट को यहाँ से हटा दें, इस वाले पार्ट को, तो सिंपल क्या है, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है आपका हर एक प्रोग्राम का। जितने भी प्रोग्राम्स आप लिखेंगे इसी तरीके से लिखे जाएंगे, थोड़े बहुत चेंजेस होंगे बट बेसिक स्ट्रक्चर यही है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। तो चलिए मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ आपको। सबसे पहले हमने इसमें यूज़ किया है हैश इंक्लूड। सबसे पहले जो है हमने हैश इंक्लूड को यूज़ किया है यहाँ पे। यह प्री प्रोसेसर जो है डायरेक्टिव होता है हमारा, और कंपाइलर को इंस्ट्रक्ट करता है कि स्टैंडर्ड इनपुट फाइल लाइब्रेरी जो है यहाँ पे इंक्लूड करनी है। ये आई ओ डॉट एच जो है लिया है, ये हमारी स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट लाइब्रेरी है और इसको जो हमने इंक्लूड कर दिया है with the help of hash include. और इसमें फंक्शंस रहते हैं, लाइक जैसे हमारा प्रिंटफ फंक्शन है, उसमें मदद करता है हमारा ये कंसोल पर आउटपुट प्रिंट कराने में। उसके बाद रहता है इंटीजर मेन। ये देखिए जो फंक्शन है हमारा इंट मेन, यहाँ तक यह मेन फंक्शन है अपने प्रोग्राम का, जहाँ से प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है। और ये जो वर्ड है इंट मेन से पहले डिनोट करता है कि फंक्शन रिटर्न करता है इंटीजर नंबर को। अब हम आते हैं प्रिंट एफ के ऊपर। तो प्रिंट एफ hello world जो लाइन लिख रखी है हमने, तो ये हमारे प्रोग्राम का जो है हार्ट है। और ये जो कमांड हमने लिखी है यहाँ पे प्रिंट एफ, तो प्रिंट एफ जो है फंक्शन है हमारा है, जिसमें क्या रहता है जो hello world को प्रिंट करेगा कंसोल के ऊपर। देन अगेन हमने स्टार्ट थोड़ा सा एंड में यहाँ पे, और ये देखिए आप यहाँ पे बैकवर्ड स्लैश एन, ये जो दिख रहा है ना आपको एन से पहले जो सिंबल है हमारा स्पेशल करेक्टर, इसको बैकवर्ड स्लैश एन बोलते हैं। और इसको लगाने से क्या रहता है, कर्सर आपका अगली लाइन पे आ जाएगा। तो बेसिकली फ़िलहाल इतना ही है इस वाले इसमें। देन उसके बाद फाइनल स्टेटमेंट आता है रिटर्न, ये वाला देखिए आप यहाँ पे। इसका यूज़ जो किया जाता है वो प्रोग्राम को एंड करने के लिए किया जाता है। और रिटर्न ज़ीरो एक इंटीजर वैल्यू है क्योंकि हमारा जो फंक्शन है वो इंटीजर टाइप का है। तो बेसिकली इस तरीके का प्रोग्राम जो है है ये। और फर्स्ट प्रोग्राम में इतना ही है। अगर आप चाहो तो इसमें कुछ और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए फ़िलहाल इसको जो है रन करके देख लेते हैं। सारी चीज़ें मैंने सेटअप कर, तो फ़िलहाल जो है इसको रन करके देख लेते हैं। आपको यहाँ पे आ जाना है, ये दिख रहा है प्ले का बटन आपको यहाँ से, ये ड्रॉप डाउन मेनू पे क्लिक करेंगे यहाँ से डीबग सी और सी प्लस प्लस फाइल, इसको डीबग कर देंगे यहाँ से। और जैसे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कंपाइलर दिखाएगा आपको MinGW और जी सी सी। तो मैंने अपना ये कंपाइलर जो इसमें कर रखा है तो इसके ऊपर क्लिक कर देना आपने, कंपाइलिंग जो है स्टार्ट हो जाएगी इसकी। और ये देखिए यहाँ पे इसने मैसेज भी दिया था अभी कि आपका जो, तो ये देखिए कंपाइल जो है कर दिया इसने प्रोग्राम को हमारे।
और ये देखिए टर्मिनल पे आपको यहाँ मिल रहा है hello world का आउटपुट। तो देखिए इसने कंपाइल कर दिया है और कंपाइल कर देने के बाद आपको यहाँ पे आ जाना है, एक्सप्लोरर पे क्लिक करेंगे ना, ये देखिए हमने फाइल बना, फोल्डर बनाया था ना सी डाटा के नाम से, और इसमें देखिए आप hello world dot C. Then again जैसे ही कंपाइल, जैसे ही हमारा डिबगिंग सक्सेसफुल हो जाता है तो एक फाइल को क्रिएट कर देता है hello world dot E X C को। ये हमारा मेन फाइल है जो आफ्टर कंपाइलेशन जो है इसने क्रिएट किया है। तो चलिए इसको चला के देख लेते हैं। अब देखिए जैसे ये फाइल बन गई है ना यहाँ पे, अब इसको जो है आप अगर डायरेक्ट रन करेंगे ना यहाँ से रन कोड, तो इस फाइल को रन कर देगा डायरेक्ट यहाँ से, तो hello world जो है प्रिंट हो जाएगा। ये देखिए आपको मिल रहा है यहाँ पे आउटपुट में मिल रहा है डायरेक्ट hello world. तो इस तरीके से जो हमारा फर्स्ट प्रोग्राम था ये। और अगर इसमें किसी को कोई परेशानी आती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जो है आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। इस तरीके से जो है सीरीज़ हमारी आगे कंटिन्यू रहने वाली है और एक एक करके जो है हम अपने अच्छे से अच्छे प्रोग्राम जो है कवर कर लेंगे।